दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं Raj Gupta, founder of Raj Mehandi designer, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपनी न्यू क्लास 1 में। गाइस आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आज हम सिखाएंगे आपको बहुत ही बारीकी से मेहंदी लगाना। देखिए बहुत से लोग सोचते होंगे कि मेहंदी कैसे लगाऊं, ठीक है। देखिए जैसे बहुत सारे लोग हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं और जो कि नए स्टूडेंट्स हैं, नए beginners हैं, जो कि कोन को इस तरह से पकड़ते हैं, लाइक दिस वन, इस तरह से। कौन कौन ऐसे पकड़ता है? जो लोग ऐसे पकड़ते हैं वो लोग आज के बाद ऐसे कोन ना पकड़ें, क्योंकि गाइस ये सही तरीका नहीं है, ठीक है। कुछ लोग कोन को ऐसे पकड़ते हैं इस तरह से, ठीक है। कुछ लोग ऐसे पकड़ते हैं, कुछ लोग ऐसे ही पकड़ते हैं कोन को, ठीक है। और गाइस कुछ लोग इस तरह से पकड़ते हैं, ठीक है। एक्चुअल तरीका कोन पकड़ने का क्या है पहले वो समझिए, ठीक है। इसीलिए गाइस आज आपके लिए हम लाए हैं क्लास 1, ठीक है। बहुत ही अच्छी और इंपॉर्टेंट क्लास है ये। देखिए सबसे पहले आप अपनी कोन को अच्छे से रेडी कर लो और उसके अंदर जो पेस्ट होना चाहिए वो आपका एकदम परफेक्ट होना चाहिए, ठीक है, चाहे मार्केट का हो या खुद का बनाया हो, ताकि कोन अटके ना, बिल्कुल भी रुके ना, ठीक है, इस तरह से। और गाइस अच्छे से जो कोन की ग्रिपिंग है वो स्ट्रांग होनी चाहिए। कोन कैसे पकड़ते हैं, सबसे पहले जो छोटी फिंगर है इस फिंगर को छोड़ दो, सेकंड फिंगर को पकड़ो। सेकंड फिंगर का जो ये कट आ रहा है ना, कट दिख रहा है आपको, कट के अपर वाले जब भाग पे आप आओगे लाइक दिस वन, तो इसके ऊपर आपको कोन का सिर्फ एक इंच, ठीक है, एक इंच पार्ट इस तरह से रखना है और थंब से कोन को पुश करना है इस तरह से, ठीक है। ये देखो मेहंदी गिर रही है ना, इस तरह से आराम आराम से आपको मेहंदी को पुश करना है, ठीक है। गाइस किसी भी डिजाइन को सीखने के लिए बड़े से बड़ा डिजाइन, छोटे छोटा डिजाइन, उसके लिए फिनिशिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। जिनको मेहंदी बिल्कुल भी नहीं आती है, जिनको आती है, या जो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो प्रैक्टिस तो करते हैं लेकिन फिनिशिंग नहीं आती है, गाइस ये ट्रेनिंग उनके लिए बहुत ही ज्यादा खास है, ठीक है। जो लोग गलतियां करते हैं आज की बात गाइस वो लोग गलतियां नहीं करेंगे, ठीक है। गाइस सीखते हैं सबसे पहले आउटलाइंस को ड्रॉ करना। लाइंस कितनी प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती हैं। देखिए सबसे पहले आप टच करें, पुश करें, आराम से आपको आउटलाइन ड्रॉ करना है इस तरह से, ठीक है। जिन लोगों को लाइंस बनानी बिल्कुल भी नहीं आती हैं गाइस वो लोग आज सीख लें कि आउटलाइन को कैसे ड्रॉ करते हैं। देखिए इस तरह से आप लाइंस बनाइए। और गाइस आज हम सीखेंगे लाइन से बहुत सारे पैटर्न को बनाना, ठीक है। आपको सबसे पहले इस तरह की आउटलाइन से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि इस टाइप की ट्रेनिंग को मैं कंटिन्यू रखूं, जैसे मैंने लास्ट टाइम जो एक लाया था क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3, इस तरह से, तो गाइस ये क्लास 1 है, ठीक है। इसको पहले अच्छे से समझिए आप, उसके बाद हम बात करेंगे बाकी क्लासेस की, ठीक है। इस तरह से गाइस अब एकदम परफेक्ट आप आउटलाइन को ड्रॉ करें, ठीक है, कुछ इस तरह से। और गाइस लाइंस कितने प्रकार की होती हैं, देखिए जैसे मान लीजिए आपने ये बनाया लाइन से एक प्लस का निशान, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। इससे गाइस आपके बहुत सारे डिजाइन निकल सकते हैं, कुछ इस तरह से, ठीक है, कुछ इस तरह से। आपको एक एक डिजाइन को अच्छे से और आराम से बनाना है, ठीक है। देखिए गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट है फिनिशिंग लाना। अगर आपके हाथ में फिनिशिंग नहीं आ पा रही है तो गाइस कहीं ना कहीं आप लोग प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ठीक है। और जो लोग प्रैक्टिस करते हैं तो गाइस उनके लिए फिनिशिंग लाना या फिनिशिंग से कोई पैटर्न बनाना बिल्कुल भी टफ नहीं है, ठीक है। इस तरह से देख रहे हैं गाइस, आज मैं बिल्कुल भी ना तो राउंड सर्कल और ना ही स्मॉल सर्कल, आज हम सिर्फ लाइन से पैटर्न को ड्रॉ करना सीखेंगे। जितनी अच्छी हमारी लाइंस होंगी उतना बढ़िया हमारा पैटर्न होगा। और गाइस लाइंस को एकदम परफेक्टली ड्रॉ करना है। जब आप इसकी प्रैक्टिस करोगे ना तो गाइस आप लाइंस बनाना सीख जाओगे। अब मैं आपको एकदम स्ट्रेट लाइन बनाने सिखाऊं, आप बोर हो जाओगे, ठीक है। इसीलिए गाइस आज आपको हम सिखाएंगे अलग-अलग तरीके से आउटलाइन को ड्रॉ करना, ताकि आप बोर भी ना हो और आपको इंटरेस्ट भी आता रहे, ठीक है। गाइस देख रहे हो ना कितना मस्त लग रहा है। ये हमारा हो गया एलिमेंट नंबर वन, ये हमारा हो गया एलिमेंट नंबर टू, ठीक है। अब हम बात करेंगे आउटलाइंस से हम क्या-क्या बना सकते हैं। देखिए सबसे पहले मान के चलिए फॉर एग्जांपल आप इस तरह से आप लाइन को ड्रॉ करें, एकदम स्ट्रेट लाइन दी, ठीक है। स्ट्रेट लाइन देने के बाद आप इस तरह से फिर से लाइन दो, फिर यहाँ टच करो, पुश करो, एकदम स्ट्रेट लाइन दो। इसको देने के बाद इधर भी आपको एकदम लाइन देनी है परफेक्टली, ठीक है। जब आप लाइंस को अच्छे से ड्रॉ करेंगे ना फिनिशिंग से, तो गाइस क्लैरिटी ना अपने आप आएगी, ठीक है। अब करना क्या है, बहुत ध्यान से समझिए। अब आप इस तरह से लाइंस को ड्रॉ करें, ठीक है। मान लो आपने लाइन को ड्रॉ किया और लाइन आपकी टूट जाती है, तो गाइस बिल्कुल भी पैनिक ना हो। जहां से आपने लाइन को स्टार्ट किया है वहीं से आप लाइन को दोबारा से स्टार्ट कर लें इस तरह से, ठीक है। आपको तीन लाइन देनी है आराम आराम से, फिर यहाँ टच करें, पुश करें, आउटलाइन को ड्रॉ करें। इस तरह से एक एक लाइन को आपको परफेक्टली ड्रॉ करना है। जल्दबाजी अगर आप करोगे तो आपका पैटर्न खराब हो जाएगा। और गाइस मैं आपको बता दूं, दिवाली का टाइम चल रहा है और मेरा शेड्यूल इतना बिजी है, इतना बिजी है कि बिल्कुल भी टाइम नहीं मुझे मिल पा रहा है कि मैं आपके लिए ट्रेनिंग लेके आऊं। लेकिन गाइस फिर भी मैं आपके लिए आज ट्रेनिंग लेके आया हूं ताकि आप लोग मेरी ट्रेनिंग का बेसब्री से इंतजार करते हैं, सिर्फ इसीलिए। और गाइस मैं आपको बता दूं टाइम क्या हो रहा है, देखिए आप भी देख के शॉक्ड हो जाओ। टाइम देखो आप गाइस कितने बज रहे हैं, आठ नवंबर एक बज के पच्चीस मिनट। गाइस ये रात का टाइम है, ठीक है, रात का टाइम है। और सोचो गाइस इतनी रात को मैं आपके लिए डेढ़ बजे रात को इस ट्रेनिंग को शूट कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखो मैंने गाइस आपको एग्जांपल दिया है। अब यहाँ पर इस तरह से आप लाइन को ड्रॉ करें, लाइक दिस वन, इधर भी ड्रॉ करें कुछ ऐसे, इधर भी ड्रॉ करें कुछ ऐसे, फिर इधर ड्रॉ करना है आपको लाइंस को इस तरह से। जब आप इनकी प्रैक्टिस करोगे तो आप गाइस लाइंस बनानी सीख जाओगे और इन लाइनों से आप बहुत सारे पैटर्न, नए नए डिजाइन्स क्रिएट कर सकते हो। और गाइस बड़े से बड़ा डिजाइन, चाहे वो नॉर्मल हो, स्पेशल हो, ब्राइडल का हो, नॉन ब्राइडल का हो, आप कोई सा भी डिजाइन लगा सकते हो बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही आसानी से, ठीक है। गाइस मैं चाहता तो आपको टफ डिजाइन सिखाता, लेकिन मेरा मोटो इसीलिए था कि मैं आपके लिए क्लास, न्यू क्लास वन लाऊं, जिसमें कि मैं आपको बहुत ही बारीकी से कुछ नई ट्रिक में आपको मैं डिजाइन को बनाना समझा सकूं, ठीक है। इस तरह से आप ये बनाओगे तो गाइस इस तरह से कुछ ये चेक बन के आएगा, ठीक है। गाइस मैंने लाइंस का यूज किया है, कोई मैंने डॉट्स का यूज नहीं किया है, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। अब बात करते हैं, ये हमारा हो गया एलिमेंट नंबर थ्री, ठीक है। अब देखो लाइंस कितने तरह की होती हैं और लाइंस से हम क्या-क्या बना सकते हैं, ठीक है। लाइंस को बनाना कोई इजी नहीं है, बहुत टफ होता है, लेकिन अगर आप पूरे कॉन्सेंट्रेट से बनाते हैं तो गाइस आप कुछ भी बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम टच करेंगे, पुश करेंगे, इस तरह से एक अच्छी सी लाइन को ड्रॉ करेंगे। इधर भी हम टच करेंगे, पुश करेंगे, एक अच्छी सी लाइन को ड्रॉ करेंगे। इधर भी हमने लाइन बनाया, इधर भी हमने एक लाइन बनाई, इस तरह से, ठीक है। गाइस इसको बहुत ध्यान से समझना, आज मैं आपको लाइन से ही बहुत अच्छे अच्छे पैटर्न गाइड करूंगा। ये देखो मैंने दो आउटलाइन यहाँ दी, अब फिर से मैंने एक आउटलाइन यहाँ दी, ठीक है, और उसके बाद एक आउटलाइन यहाँ दी। क्लियर है? अब करना क्या है, यहां पर मैं एकदम स्ट्रेट आउटलाइन दूंगा कुछ ऐसे, ठीक है। अगेन मैंने आउटलाइन दी एकदम स्ट्रेट इस तरह से, फिर से मैंने आउटलाइन दी एकदम स्ट्रेट कुछ इस तरह से, ठीक है। एंड फिर से गाइस मैंने आउटलाइन को ड्रॉ किया कुछ इस तरह से, ठीक है। आप चाहें तो इसको आप डबल कर सकते हैं, ठीक है। वो इसलिए देखिए जैसे मैंने यहाँ पर टच किया, पुश किया, आउटलाइन को ड्रॉ किया, ठीक है। इधर भी टच किया, पुश किया, आउटलाइन को ड्रॉ किया, इधर भी टच किया, पुश किया, आउटलाइन को ड्रॉ किया, कुछ इस तरह से। क्लियर है गाइस? ये बनेगा क्या, हम बना क्या रहे हैं वो समझिए, ठीक है। अभी तक हमने सिर्फ आउटलाइंस का यूज किया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक छोटी सी लाइन देंगे कुछ ऐसे, यहाँ पर भी लाइन दी कुछ ऐसे, यहाँ पर भी लाइन दी, ठीक है। फिर से हमने यहाँ एक आउटलाइन दी, यहाँ पर भी आउटलाइन दी, इधर भी आउटलाइन दी, इधर भी आउटलाइन दी, ठीक है। फिर से गाइस आपको छोटी सी लाइन देनी है और कोन को क्लीन करना है। अगर आप अपनी कोन को क्लीन नहीं करते हैं तो आपका पैटर्न खराब हो जाएगा और फिनिशिंग भी नहीं आएगी, क्योंकि होता क्या है जब आप बार बार कोन को चलाते हो, ठीक है, तो गाइस कहीं ना कहीं हमारी कोन जो है वो थोड़ी सी बेकार चलती है और अगर उसको आप बार बार क्लीन करते हो तो गाइस उसको एक रिफ्रेशमेंट मिल जाता है, ठीक है, कुछ इस तरह से। गाइस ये देखो दूर से क्या लग रहा है, ये मैंने एक चेक बनाया है, ठीक है, ये चेक का डिजाइन है और इसको बोलते हैं स्वास्तिक का डिजाइन, ठीक है, जो कि बहुत ईजी है। गाइस सोचो मैंने आपको फर्स्ट क्लास में स्वास्तिक का चेक बनाना सिखाया है, जो कि बहुत ही इजी डिजाइन है और बहुत ही ज़्यादा सिंपल डिजाइन है, ठीक है। तो गाइस आज हमने लाइन से क्या क्या सीखा, स्वास्तिक का चेक, आउटलाइंस और एक एक लेयर्स, ठीक है। क्लियर है गाइस? इसको अगर आप बोल्ड कर दोगे तो ये देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और हाईलाइट करेगा। अब हम बात करते हैं और कौन-कौन से डिज़ाइन होते हैं। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पर एकदम स्ट्रेट लाइन देता हूँ। देखिए हमारी लाइन टूट चुकी थी, मैं इसको दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर भी मैं इसको इस तरह से रिपीट करूँगा। थोड़ी सी हमारी जो कोन है वो पुरानी है, बट कोई बात नहीं गाइस, प्रैक्टिस ही तो करनी है हमें, कोई बात नहीं, बी पॉजिटिव, ठीक है। इस तरह से हमने ये आउटलाइन दी है। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर हम बनाएंगे एक छोटा सा बॉक्स, यहाँ पर भी एक छोटा सा बॉक्स इस तरह से, ठीक है। अब इसके अंदर हम देंगे एक आउटलाइन, इधर भी हम बनाएंगे आउटलाइन, ठीक है। तो गाइस ये कितने बॉक्स बन गए हैं, तीन बॉक्स, ठीक है। अब इसके अंदर हम करने क्या वाले हैं, आपको एकदम स्ट्रेट आउटलाइन देनी है, फिर स्ट्रेट आउटलाइन देनी है, फिर स्ट्रेट आउटलाइन देनी है, फिर स्ट्रेट आउटलाइन दीजिए इस तरह से। आपको एकदम कॉन्सेंट्रेट से आउटलाइन बनानी है। जब आप कॉन्सेंट्रेट से आउटलाइन बनाओगे तो आपका जो डिज़ाइन है वो बहुत ज़्यादा मस्त लगेगा और फाइन बनेगा, कुछ इस तरह से, ठीक है। देख रहे हो ना गाइस कितना अच्छा लग रहा है ये, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जस्ट इसके बगल में इस तरह से हम आउटलाइन देंगे, फिर से हम आउटलाइन देंगे, फिर से हम आउटलाइन ड्रॉ करेंगे, फिर से आउटलाइन ड्रॉ किया, देखिए हमारी लाइन टूट गई है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, जहाँ से लाइन टूटती है वहीं से आप लाइन को टच करो और इसको जोड़ दो, ठीक है, ताकि हमारा जो ये डिज़ाइन है ये इनकम्प्लीट ना लगे, ठीक है। इस तरह से इसको आप बनाइए, एक एक लाइन को फिनिशिंग से बनाना है, ठीक है। और गाइस ये चेक का डिज़ाइन है, मैं आपको बता दूं इस डिज़ाइन को मैंने आपको जो ये डिज़ाइन सिखाया है, जो ये डिज़ाइन सिखाया है, इन डिज़ाइनों को आप ब्राइडल हो, नॉन ब्राइडल हो, स्पेशल हैंड्स हो, कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। अब अगेन हम इस तरह से लाइंस को ड्रॉ करेंगे और गाइस जब आप ये बनाओगे ना, यकीन मानिए आपको मजा आएगा, बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे, ठीक है। एक एक लाइन को बस आपको परफेक्टली ड्रॉ करना है। जहां आपने जल्दबाजी की, जल्दी का काम शैतान का होता है, पता है ना, तो जल्दी नहीं करनी है, आराम से बनाना है कुछ इस तरह से, ठीक है। तो गाइस ये हमारा एलिमेंट नंबर फोर हो गया और ये हमारा हो गया एलिमेंट नंबर फाइव, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट डिजाइन की। नेक्स्ट हमारा डिजाइन कौन सा है उसको बहुत ध्यान समझिए, वो भी लाइन से ही रिलेटेड है। इस तरह से हम एक एक लाइन को परफेक्टली ड्रॉ करेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। ये गाइस हमने बनाया एलिमेंट का डिजाइन, ये बॉक्स का डिजाइन है, ठीक है। इसको बनाने के बाद अब हम इसके अंदर बनाएंगे एक आउटलाइन, फिर से एक आउटलाइन कुछ इस तरह से, ठीक है। अब गाइस हम इसको कॉर्नर टू कॉर्नर ज्वाइंट करेंगे, कॉर्नर टू कॉर्नर इसको हमने ज्वाइंट किया, इधर भी कॉर्नर टू कॉर्नर इसको हम करेंगे ज्वाइंट कुछ इस तरह से। गाइस आज हमने ना स्मॉल सर्कल का यूज किया है ना राउंड सर्कल का यूज किया है, आज हमने सिर्फ और सिर्फ यूज किया है तो वो है आउटलाइन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बीच में एक छोटी सी लाइन देंगे, इधर भी हम छोटी सी लाइन देंगे, ठीक है, और इधर भी हम छोटी सी लाइन देंगे इस तरह से, इधर भी हम छोटी सी लाइन देंगे इस तरह से। गाइस अगर अभी तक आपने ट्रेनिंग को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दें और इस ट्रेनिंग को जरूर शेयर करें गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज्यादा ये वैल्यूएबल और हेल्पफुल ट्रेनिंग है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एकदम स्ट्रेट आउटलाइन देंगे कुछ ऐसे, ठीक है, कुछ ऐसे, इधर भी इस तरह से आउटलाइन को ड्रॉ करेंगे, इधर भी आउटलाइन को ड्रॉ करेंगे और इधर भी आउटलाइन को ड्रॉ करेंगे, इधर भी आउटलाइन को ड्रॉ किया, इधर भी आउटलाइन को ड्रॉ किया, इधर भी आउटलाइन को ड्रॉ किया। गाइस देख रहे हो ना कितना मस्त ये चेक बना है हमारा और कितना सुंदर लग रहा है देखने में, ठीक है।
अब फिर से गाइस हम एकदम स्ट्रेट लाइन देंगे, इधर भी हमने एकदम स्ट्रेट लाइन दी, इधर भी स्ट्रेट लाइन दी, इधर भी हमने एकदम स्ट्रेट लाइन दी और इधर भी हमने एकदम स्ट्रेट लाइन दी, इधर भी एकदम स्ट्रेट लाइन दी, इधर भी स्ट्रेट लाइन दी एंड इधर भी स्ट्रेट लाइन दी, ठीक है। इसके अंदर अगर हम मधुबनी की तरफ बोल्ड कर देंगे और यहाँ एक छोटा सा डॉट दे देंगे तो गाइस इसका जो लुक है ना बहुत ज़्यादा अल्टीमेट लगेगा। कमेंट्स करके बताओ पूरे डिजाइन कैसे लगे, ठीक है। और गाइस ट्रेडिंग में अगर मजा आ रहा हो तो लाइक जरूर करें और कमेंट करें, ठीक है। अब गाइस हम बात करते हैं सेवन एलिमेंट की, ठीक है। वो भी लाइन से ही रिलेटेड होगा कहीं ना कहीं, ठीक है। वो क्या बनने वाले हैं उसको बहुत ध्यान समझिए। गाइस अब हम बात करते हैं एलिमेंट नंबर सेवन की, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर हम टच करेंगे, पुश करेंगे, आउटलाइन को ड्रॉ करेंगे इस तरह से। इधर भी हम आउटलाइन को ड्रॉ करेंगे कुछ ऐसे इस तरह से, यहाँ पर भी हम आउटलाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अब इसके अंदर हम क्या बनाने वाले हैं बहुत ध्यान समझिए। यहाँ पर हम एकदम स्ट्रेट आउटलाइन देंगे, इधर भी स्ट्रेट आउटलाइन देंगे, ठीक है। ये बनाया। अब यहाँ पर आपको हम समझाएंगे इस तरह से, जब आप इस तरह से आउटलाइन डालते हो, ठीक है, तो ये बनते हैं चेक के डिजाइन, ठीक है, जो कि बहुत ही इजी और बहुत ज़्यादा सिंपल है, बिल्कुल भी टफ नहीं है, ठीक है। कुछ इस तरह से। अब एकदम हम यहाँ पर भी स्ट्रेट आउटलाइन देंगे इस तरह से। एक एक लाइन को हमें कॉन्फिडेंटली देना है, परफेक्टली ड्रॉ करना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ हमने बनाया, देखो गाइस कितना प्यारा चेक बन गया है। और एक चेक जो बनाने का तरीका होता है वो होता है एकदम स्ट्रेट। ये एक एक लाइन को अच्छे से ड्रॉ करना है कुछ ऐसे। गाइस चेक जो हमारा है वो दो तरह से होता है, एक तो बनता है एकदम सीधा सीधा जो हम बना रहे हैं, और एक होता है जो हम बना चुके हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। अब इसको एकदम स्ट्रेट आउटलाइन दो ताकि हमारे जो ये बॉक्स हैं वो अच्छे से ड्रॉ हो सकें, लाइक दिस वन, ठीक है। ये गाइस हमारा सेवन एलिमेंट है। गाइस मैंने आपको एक बटा दो दिया है ताकि आप जल्दी से अच्छा सीखें और कम टाइम में दो चीजें सीखें। बात करते हैं गाइस एलिमेंट नंबर एट की। जो हमारा एटवा एलिमेंट है वो क्या है। सबसे पहले एकदम स्ट्रेट आउटलाइन दो, ठीक है। फिर से अब स्ट्रेट आउटलाइन दो, यहाँ पर फिर से आपको स्ट्रेट आउटलाइन देनी है कुछ ऐसे, और बीच में एक लाइन को ड्रॉ करें कुछ इस तरह से, ठीक है। अब करना क्या है, इसमें आपको एकदम स्ट्रेट लाइन देनी है, इधर भी स्ट्रेट लाइन देनी है, ठीक है, इधर भी स्ट्रेट लाइन देनी है, इधर भी स्ट्रेट लाइन देनी है, ठीक है। क्लियर है गाइस? इधर भी आपको एकदम स्ट्रेट लाइन देनी है, इधर भी स्ट्रेट लाइन देनी है, ठीक है। इसको चाहे आप क्रॉस में बनाइए या बनाइए प्लस में, ठीक है। अगर कोई बंदा देखेगा ना इसको तो सोचेगा यार बनाया कैसे है, चाहे ये डिजाइन हो या ये डिजाइन हो या ये डिजाइन हो। इसीलिए गाइस ट्रेनिंग आपने ली है, ट्रेनिंग कस्टमर ने नहीं ली है, ठीक है। जितनी बारीकी से आप चीजों को समझते हो उतने ही फिनिशिंग से आप जब किसी क्लाइंट को लगाते हो ना तो आपका क्लाइंट आपकी तारीफ जरूर करेगा, ठीक है। ये मेरा प्रॉमिस है। अब गाइस हम बात करते हैं नाइन एलिमेंट की, वो भी हमारा आउटलाइन से ही रिलेटेड रहेगा। सबसे पहले हम आउटलाइन को स्ट्रेट दें, ठीक है। अब हम बनाएंगे एक बड़ी सी आउटलाइन, बड़ी का मतलब इतनी बड़ी नहीं, नॉर्मल साइज, ठीक है। अब उससे छोटी आउटलाइन, फिर उससे छोटी आउटलाइन, फिर उससे छोटी आउटलाइन। अगर आपकी लाइन टूट जाए, मैंने पहले बताया है, जहां से लाइन टूटती है वहीं से आपको आउटलाइन को स्टार्ट करना है, ठीक है। ये देखो इस तरह से गाइस मस्त लग रहा है ना। जब आप आउटलाइन को ड्रॉ करते हो, छोड़ते हो, तो हल्के हाथ से आपको टच करना है ताकि उसमें एक बारीक वाला लुक आए और उसका जो कर्व है वो और भी ज़्यादा क्लियर एंड फाइन बने, ठीक है। अच्छा लग रहा है ना गाइस, कितना प्यारा लग रहा है देखने में, है ना। अब हम बात करते हैं अपने एलिमेंट नंबर टेन की। एलिमेंट नंबर हमारा टेन क्या है उसको बहुत ध्यान समझिए। एलिमेंट नंबर जो टेन है उसको भी हम बनाएंगे बहुत ही फिनिशिंग से। सबसे पहले गाइस हम इस तरह से आउटलाइन को करेंगे ड्रॉ, कुछ इस प्रकार से। एक एक लाइन को फिनिशिंग से बनाना है, इधर भी अच्छे से बनाना है। और गाइस एक बात बताऊं, अगर मैं आपको स्टार्टिंग में बोलता ना कि आपको इस तरह से प्रैक्टिस करनी है सौ बार, तो पता है यार आप बोर हो जाते हैं, ठीक है। इसीलिए मैं आपके लिए इतने सारे एलिमेंट लाया हूं जो कि लाइन से ही रिलेटेड हैं, और जब आप इनको बनाओगे ना, एक तो आपकी प्रैक्टिस मस्त हो जाएगी, दूसरा आपको मजा बहुत आएगा, ठीक है। किस किस को इस ट्रेनिंग में आनंद आ रहा है और वो मजा ले रहा है इस ट्रेनिंग में, उसको बहुत ही अच्छा लग रहा है, कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। इस तरह से आप आउटलाइन को बना दें। बनाने के बाद आप इस तरह से आउटलाइन को ड्रॉ करना है बी शेप में, फिर ये बनाया, फिर ये बनाया बी शेप में, फिर ये दिया एंड फिर ये बनाया, ठीक है। क्लियर है गाइस? इसको आप एन कह लो या बी कह लो, ठीक है। बनी है आउटलाइन से, कोई मैंने इसके अंदर कुछ नहीं किया है, ठीक है। बहुत ही इजी डिजाइन है ये भी। अब यहाँ पर आपको एकदम स्ट्रेट लाइन देनी है इस तरह से, एक एक लाइन को फिनिशिंग से बनाना है। और गाइस ये बॉर्डर के डिजाइन है, इनको आप किसी पे भी लगा सकते हो, ठीक है। ब्राइड हो, नॉन ब्राइड हो, इस तरह से एक एक लाइन को आपको अच्छे से ड्रॉ करना है। सबसे पहले आउटलाइन दें, फिर आउटलाइन दें, ठीक है। जैसे मैंने ये बनाया ना, अब देखो मैंने ये क्यों बनाया, दोनों में अंतर क्या है। इसमें ये वाला जो पार्ट है ना आपको बोल्ड दिख रहा होगा, थोड़ा सा मोटा, ठीक है, ठीक होगा। ये वाला थोड़ा कर्व में आ रहा है, इसीलिए गाइस जब आप बनाए ना तो आपको एक एक लाइन को पर्सनली बनाना है। जैसे मैंने ये बनाया, फिर मैंने इसको ड्रॉ किया, फिर इसको ड्रॉ किया, फिर इसको ड्रॉ किया, ठीक है, फिर इसको ड्रॉ किया, फिर इसको ड्रॉ किया, फिर इसको ड्रॉ किया, फिर इसको ड्रॉ किया, ठीक है। मजा आ रहा है ना? इस तरह से इधर भी एक एक लाइन को अच्छे से और फिनिशिंग से बनाना है। जल्दबाजी जहां आपने की वहीं आपका पैटर्न खराब हो जाएगा, ठीक है। जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है और प्रैक्टिस करनी है। और गाइस अगर आप चाहते हैं कि मैं क्लास टू लेके आऊं, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी टाइप से कुछ एलिमेंट को लेके क्लास टू लेके आऊं, तो गाइस कमेंट करें कि सर आप क्लास टू जरूर लेके आइए, ठीक है। लेकिन गाइस क्लास टू तभी लेके आऊंगा जब आप मेरी ट्रेनिंग को ढेर सारा प्यार देंगे, सपोर्ट करेंगे और इस ट्रेनिंग को शेयर करेंगे। क्योंकि अगर आप इस ट्रेनिंग को सिर्फ अपने तक ही रखते हो ना, तो गाइस ये आपके तक रुक जाएगी। जैसे अगर मैं भी चाहता तो मैं आपको ये ट्रेनिंग नहीं सिखाता, ठीक है। मैं सोचता कि यार अगर मैं सिखा दूंगा तो सब सीख जाएंगे, लेकिन गाइस ये सोच हमारी गलत है। जितना हम ज्ञान को बांटते हैं उतना हमारा ज्ञान बढ़ता है, ठीक है। जैसे आपके काम ये ट्रेनिंग आ रही है, और भी लोग ऐसे हैं जो आज भी वेट कर रहे हैं कि काश इस टाइप की कोई ट्रेनिंग हो जिससे कि हमें, हम बहुत कुछ सीखें और गाइस वो हमारे काम आ सके, ठीक है। तो गाइस ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल और वैल्यूएबल ट्रेनिंग है। अब गाइस हम बात करते हैं एलिमेंट नंबर इलेवन की। एलिमेंट नंबर इलेवन हम इधर बनाएंगे, थोड़ी सी जगह हमारे पास है। ये बनाया हमने अपना element number eleven. Guys finally अगर हम बात करें एलिमेंट नंबर इलेवन की, तो आपको सिंपली इस तरह से आउटलाइन को ड्रॉ करना है कुछ ऐसे, ठीक है। और यहां पर भी आपको ये बॉक्स बनाना है कुछ इस तरह से, और यहां पर भी आपको बॉक्स बनाना है कुछ इस तरह से, ठीक है। बहुत ही ध्यान से समझना एलिमेंट नंबर इलेवन।
इसमें करना क्या है, आपको एक एक आउटलाइन को बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट से बनाना है, ठीक है। जब आप इतने सारे एलिमेंट को बना लो तो गाइस आपका जो कॉन्सेंट्रेट लेवल है, आपका जो पेशेंस लेवल है, आपकी जो क्लैरिटी है, आपकी जो क्वालिटी है, वो बहुत ज़्यादा फाइन हो जाएगी, ठीक है। और फिर आपको इस तरह से आउटलाइंस को ड्रॉ करना है, ठीक है। और गाइस ये ट्रेनिंग, जो मेरी ट्रेनिंग को अटेंड करते हैं मेरे बहुत ही अच्छे और होनहार स्टूडेंट्स, ठीक है, उनके लिए भी है। और जो लोग मेरी ट्रेनिंग को गाइस फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, ये ट्रेनिंग उनके लिए भी बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल और बहुत ज़्यादा खास है, ठीक है। वो ये नहीं कह सकते कि मुझे ट्रेनिंग बिल्कुल भी नहीं आती, मुझे डिज़ाइन बिल्कुल भी नहीं आता है, ठीक है, क्योंकि ये डिज़ाइन बहुत ज़्यादा सिंपल है, बिल्कुल भी टफ नहीं है। एक एक लाइन को अच्छे से दें। जब आप एक एक आउटलाइन को अच्छे से और परफेक्टली ड्रॉ करोगे तो गाइस कुछ इस तरह से आपका ये डिज़ाइन बन के आएगा, खिल के आएगा और उभर के आएगा, ठीक है। इस तरह से आपस में एक भी लाइन गाइस मिक्स नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मस्त लग रहा है ना, एकदम फाइन चेक। गाइस इसकी प्रैक्टिस कम से कम आपको करनी है 25 टाइम। जो ये वाला डिज़ाइन है 25 टाइम्स की, बाकी जितने भी 11 के 11 डिज़ाइन है, जब इनकी आप प्रैक्टिस 25-25 बार करोगे ना तो गाइस सच कह रहा हूँ, ज़्यादा नहीं, मात्र 2 से 3 महीने के अंदर ना बहुत ही अच्छी फिनिशिंग और बहुत ही अच्छी परफेक्ट फिनिशिंग लेके आओगे। 2 से 3 महीने गाइस मैंने बहुत बता दिए, ठीक है। अगर आप 10 दिन भी कर लोगे ना दिल से मेहनत से, तो गाइस वो दिन दूर नहीं जब आपके हाथ में गजब की फिनिशिंग आएगी। कैसी लगी गाइस आज की ट्रेनिंग कमेंट करके जरूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं बहुत जल्द न्यू क्लास में, न्यू क्लास 2 में, लेकिन वो तभी लाऊंगा जब आप इस ट्रेनिंग में भर भर के प्यार दोगे और गाइस लाइक्स कम से कम 2000 क्रॉस पहुंचेंगे। आप सभी को नमस्कार, thank you so much guys.